स्वागत है दोस्तों आपके अपने चैनल SG foodworld में। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी बहुत ही स्पेशल साउथ इंडियन ब्रेकफास्ट जिसका नाम है rava idli. इडली का बैटर बनाने से रेस्टोरेंट स्टाइल इडली सर्व करने तक सारे स्टेप्स आपको बताऊंगी। बहुत ही healthy and light weight breakfast है। जो भी वेट लॉस करना चाहते हैं उनके लिए तो ये परफेक्ट रेसिपी है। इस रेसिपी की शुरुआत करने से पहले आइए दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल बटन प्रेस करें लेटेस्ट अपडेट्स एंड नोटिफिकेशन के लिए। पहले इडली के बैटर के लिए Ingredients रेडी कर लेते हैं। पहले लेनी है 2 cup Suji, फिर लेना है 1 cup Dahi. जिस कप की मेजरमेंट से आप सूजी लेंगे उसी सेम कप की मेजरमेंट से आपको दही भी लेना है। 2 cup पानी सेम कप की मेजरमेंट से, Salt 2.5 टीस्पून, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। 2 टीस्पून रिफाइंड ऑयल, आधा टीस्पून Kali mirch, Kali mirch से बहुत अच्छा सा फ्लेवर आ जाता है। तीन चौथाई टीस्पून Baking soda. बैटर बनाने के लिए सारे Ingredients रेडी हैं, तो चलिए लेते हैं एक बाउल, उसमें ऐड करेंगे Sooji और डालेंगे इसमें बाकी सारे ड्राई Ingredients, नमक, Kali mirch. स्पून से अच्छे से मिक्स कर लेंगे क्योंकि इस टाइम पे मिक्स करना भी इजी है और जब बैटर हमारा रेडी होगा तो नमक और Kali mirch का स्वाद पूरे बैटर में एक जैसा आएगा। मिक्स हो चुका है। अब इसमें ऐड करेंगे दही। दही ऐड करते ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब ऐड करेंगे धीरे-धीरे करके पानी और साथ के साथ अच्छे से मिक्स करते जाएंगे। ध्यान रखिएगा पानी एक साथ सारा नहीं ऐड करना है, धीरे-धीरे डालना है और साथ के साथ अच्छे से मिक्स करते जाना है। इससे लम्प्स नहीं पड़ेंगे, हमारे बैटर में गांठें भी नहीं पड़ेंगी और हमारा जो बैटर है वो एक जैसा बनेगा। पूरे 2 cup पानी मैंने इसमें ऐड कर दिया है। बैटर की कंसिस्टेंसी जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, ना तो ज़्यादा गाढ़ी होनी चाहिए और ना ही बहुत पतली। ये बहुत ही अच्छी टिप है दोस्तों आपके लिए। बैटर ज़्यादा गाढ़ा इसलिए नहीं होना चाहिए ताकि इडली हार्ड ना हो जाए और बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए, नहीं तो इडली टूटने लगेंगी। अब इसमें ऐड करेंगे रिफाइंड ऑयल। रिफाइंड ऑयल डालने से इडली बहुत ही सॉफ्ट बनती है। मिक्स कर लेंगे अच्छे से।
सारे Ingredients अच्छे से मिक्स होने के बाद हमें ऐड करना है baking powder. Baking powder add करने से जो हमारी इडली है बहुत ही फ्लफ़ी और स्पॉन्जी बनेंगी। मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो इसमें कोकोनट ग्रेट करके भी डाल सकते हैं, उसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। बैटर हमारा रेडी है। अब इसे आधे घंटे के लिए ढक के रख देंगे सेट होने के लिए, ताकि जो सूजी है वो पानी एब्जॉर्ब कर ले कि जब हम इडली बनाएं बिल्कुल इडली सॉफ्ट और स्पंजी बने। मैं इडली माइक्रोवेव में बना रही हूँ, तो मैंने यहाँ पे माइक्रोवेव सेफ इडली स्टैंड लिया है। इडली स्टैंड में अब डालेंगे पानी। ध्यान रखें पानी हमें उस लेवल तक डालना है ताकि स्टीम भी बहुत अच्छे से बने और जो हमारे इडली मोल्ड्स हैं वो डूबे नहीं। अब मैं ग्रीस करूँगी इडली मोल्ड्स। थोड़ा थोड़ा ऑयल लगा के अच्छे से मोल्ड्स को ग्रीस कर लेंगे। ग्रीसिंग करने की वजह से इडली जब तैयार हो जाती है तो अच्छे से डीमोल्ड हो जाएगी। अब इडली मोल्ड्स को फिल करेंगे बैटर से, जो कि आधे घंटे बाद बिल्कुल परफेक्टली रेडी है। ध्यान रखिएगा कि मोल्ड्स को ऊपर तक फिल ना करें, क्योंकि इडली मिक्सचर स्टीम होने के बाद फूलेगा भी। अब दोनों मोल्ड्स को फिल कर दिया है। इसे रखेंगे इडली स्टैंड में, जैसे मैं आपको दिखा रही हूँ। अब कवर करेंगे लिड के साथ। माइक्रोवेव करेंगे छः मिनट के लिए। अगर यही आप गैस पे बना रहे हैं तो इडली को बनने के लिए लगेंगे दस से पंद्रह मिनट। रेडी है हमारी इडली। डीमोल्ड करने के लिए एक नाइफ़ लेंगे और उसको ऑयल से ग्रीस करेंगे। जिस तरीके से मैं आपको इस वीडियो में डीमोल्ड करना बता रही हूँ, बिल्कुल वैसे ही कीजिए तो इडली बिल्कुल सही तरीके से निकलेगी। नाइफ़ को चारों साइड से घुमाएंगे। देखिए कितनी बढ़िया तरीके से निकल रही है इडली। ये मिनी इडलीज प्रोटीन से भरपूर हैं क्योंकि ये दही और सूजी से बनी है। हेल्दी तो है ही, पर साथ के साथ Tasty भी बहुत है। इडली को फ्राई करने के लिए Ingredients देख लेते हैं। दस से पंद्रह Kadhi Patta Leaves, एक टीस्पून Sarso, एक हरी मिर्च जिसे मीडियम साइज़ में कट कर लिया है, आप इसे बारीक चॉप भी कर सकते हैं, एक टीस्पून Rai. अब एक पैन लेंगे, ऐड करेंगे वन टीस्पून घी। आप रिफाइंड ऑयल भी ले सकते हैं, पर इडली का टेस्ट घी में बहुत ही अच्छा आता है। फ्लेम को मीडियम रखना है। अब ऐड करेंगे चुटकी भर Rai और साथ ही डालेंगे चुटकी भर Sarso.
जैसे कि आप जानते हैं, राई और सरसों सारी साउथ इंडियन रेसिपीज़ की जान है, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। दो Kadhi Patta Leaves, कुछ कटे हुए हरी मिर्च के पीसेस, इन सबको अच्छे से सौटे कर लेंगे। अब जो इडली हमने रेडी की थी वो इसमें ऐड करेंगे और अच्छे से सौटे कर लेंगे। एक से दो मिनट के लिए इसको सौटे करेंगे मीडियम फ्लेम पर। हल्का सा गोल्डन ब्राउन कलर आ जाए तो रेडी हो गई है इडली। बाकी बची हुई इडलीज़ को भी ऐसे ही तैयार कर लेंगे। तो देखा दोस्तों आपने कितना हेल्दी ब्रेकफास्ट है ये और कितनी जल्दी तैयार हो जाता है। गर्मा गर्म सर्व करें हरी चटनी के साथ, एंजॉय करें और शेयर करें मेरे साथ सजेशंस एंड कमेंट्स। मिलूंगी ऐसी ही और मज़ेदार रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए good bye, take care. Don't forget to like, share and subscribe.